कि हलो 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 एवर्डिवन कैसे हैं आप सब्गार्भ इन आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए अमेजिंग रसीपी फ्रेंड्स मैं हमेशा लाती हूँ आपके लिए अमेजिंग डेलीशियूस रसीपी तो फ्रेंड्स जिन्हों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दिया है तहे दिल से शुक्रिया और जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल Magic Kitchen of Krishna फॉर मोर वीडियोज तो आपको हमारा चैनल कैसा लगता है हमारी रेसिपीज कैसे लगती है टिप्स और टिक्स कैसे लगते हैं चरूर बताईएगा कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा और हम लेकर आएँगे हमेशा आपके लिए अमेजिग डिलेशियस रसिपीज तो डिलेशियस रसिपीज फॉलिव कीजिएगा हमारे साथ और बनाते रहीएगा Amazing recipe Magic Kitchen of Krishna के साथ तो चले friends देखते हैं आज की हमारी recipe कौन सी है और कौन से tips इसमें छुपे हुए है चले आज हम लाए है फ्रेंड्स आपके लिए मलाई छोले बटा कुल्चा और अमरत सरी स्टफ कुल्चा देखिए कितना यूमी है Delicious ये मलाई छोले तो इतने यूमी है कि आप इसे खाते रह जाएगे और बनाते रह जाएगे बार बार बहुत ही delicious है ये soft soft कुल्चे बटर में टिप के वे और साथ में मलाई वाले छोले यूम मेरे मुँ में तो पानी आ रहा है फ्रेंड्स चले जल्दी से बनाते हैं ये बटर कुल्चा प्लेन वाला और stuffing वाला अम्रच सरी कुल्चा साथ में ये मलाई छोले भूमे पानी आ गया ना फ्रेंड्स और साथ में दीजिएगा बीट रूट और कैरेट साथ में ग्री चिली सालड बिकॉज ये सावन का महीना है प्याज नहीं बनाया हमने बिदाउट ओनियन गार्लिक इतना टेस्टी है ये कि आप इसे बार बार बनाना पसंद करेंगे फ्रेंड्स तो चले क्या सोच रहे हैं बना ले ये यामी रेसिपी मैजिक किचन आपने यूवर्स के लिए हमेशा लाते हैं मैजिकल रेसिपी तो मैजिकल रेसिपी बनाने के लिए चल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए हमारा चैनल वेल आइकन जरू दवाईएगा और अच्छा लगे तो अपने दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा स्वात का जादू शेफ कृष्णा के साथ ये हमने ले लिए हैं छोले 250 ग्राम इसे ओवरन नाइट सोग करना है तोड़ी के ओवरन नाइट सोग करने के बाद कि कितने फुले फुले हो जाते हैं आप इसे अच्छे से वाश करेंगे और उसके बाद कुकर में इसे एड़ कर देंगे फ्रेंट्स छोलो को हमें वाईल करना है तकरीवन 80% तन लेकिन हम इसमें ना तो सोडा डालेंगे और ना ही नमक और ना ही हल्वी प्लेन वाटर के साथ में इसे करेंगे हम कुकर में 607 सीटी लगाएंगे और 80% डन हो जाएगा ना तो यह गलेगा एकदम गलावा होगा और ना ही यह हाट लेगा तो लगा लेते हैं सीटी तो फ्रेंट्स सीटी तो आने लगी है च्छे से साथ सेटी हम लगा लेंगे और हमारा जो छोले है वो 80% तक सॉफ्ट डन हो जाएगे तो फ्रेंट्स छोले तो पख गए देखिए कितना यमी लग रहे ना कि इसको बड़े बड़े हो गया और सॉफ्ट हो गया उतना जितना हमें चाहिए और गरम है अभी तो पानी में से इसको निकाल के पानी को ट्रेंड कर लेंगे तो फ्रेंड्स देखिए छोले तो हमारे बहुत अच्छो से पाग गया यह देखिए कितने यामी लग गया ना छोले यह 80 पसंट तक दन है यह देखिए जस्ट इतना ही हमें पकाना था इसे और यह बहुत हाड भी निया बहुत सॉप्ट भी निया चलिए लगा लेते हैं डो पुल्चा के लिए हमें ले लिया दो कप मैदा और 80 ग्राम बाटर एड कर देंगे तू टेबल स्पून योगर्ट यानि दाही एड कर देंगे वन फोर्टी स्पून बेकिंग सोडर हाफ टी स्पून बेकिंग पांडर एड कर देंगे सॉल्ट अकॉर्डिंग टीस्पून तो ठोड़ ठोड़ पाने के साथ अब एक्ट मेंडियम दो बना लेंगे पानी थोड़ा सा लकवाम होना चाहिए तोली थोड़ अच्छा सा डू लगा लेंगे यह त्यार करना है इसे स्ट कुल चवाने स्ट लाइन और फुलिए विल्कुल रेस्टॉरांट वाली स्टैज मिदे कि डोए लग गया हमारा आप सेकेंड जो हमारा है पोर्षन वो यह इस तो को हमें पहुत अच्छे से लगाना है ताकि इस चिपकना बंद कर दे और यह अच्छे से इसमें डूटन गड़ी हो जाए इसको अच्छे से हम इस तरह से आगे की तरफ ले जाके इसको की किस तरह से हम दोको लगा देगा हाथों में जैसे यह चिपकना बंद कर देगा तो समझ लिजिए कि दो आप करेड़ी है पिर इसमें थोड़ा सा ओइल लगाकर इसको रख लेंगे रेस्ट करने के लिए तकरीबन 30 मिनिट्स यह चिपकना बंद कर दिया इसने हम दो को लगा रहे हैं लगातार और चिपकना बंद हो गया तो अभी इस जो रख देते हैं थोड़ा ओइल लगा देते हैं और 30 चॉप कुरियंडर, चॉप जिंजर, सॉल्ट, चाट मसाला, ब्लैक पेपर, ब्लैक सॉल्ट, ब्लैक शिली पॉडर, देगी मिर्च, भुना जीरा, चाट मसाला, अब अच्छे से इस तो कर देंगे मिर्च, ये रेडी है हमारा स्टपिंग, चलिए हमने गरम कर लिया, ओयल, इसमेल ले लेंगे, हम इस तरह से कटे वे टोमाटो, ये चार बड़े-बड़े टोमाटो है, जो इस तरह से हमने कट किया है, दो टेबल स्पून ओयल लिया है, फ्रेंट्स, हम लेंगे एक इंच कपड़ा जिंजर, हम यहां बिदाउट ओनि सो गार्लिक नहीं लेगे, तो ये देखिए, एड़ कर देंगे, ग्रीन चीली, तो फ्रेंट्स लेट के वे हरी मिर्च तिखी वाली है, और नॉर्मल दोनों तरह की हरी मिर्च हम एड़ कर रहें यहां पे, इसमें तिखा मन जो आएगा, वो हरी मिर्च का होगा, तो देखि हम लेंगे 10 से 12 काजु, इनको करेंगे अच्छे से मिक्स, इसको पकतना है साफ होने तर, एड़ कर देंगे कश्मी ली लाल मेट्स, 2 केबल स्पून, इसी का कलर आएगा यह तिखा नहीं होता फ्रेंड्स इसले इसको कलर की एड़ करते हैं एड़ कर देंगे साल्ट अकॉर्डिंग टेस्ट सॉल्ट इसको गला देगा एड़ कर देंगे टर्मिक पाउडर हाँ टीस्पून एड़ कर देंगे धनिया पाउडर और इसको अच्छे से करेंगे मिक्स यह देखिए धनिया पाउडर एड़ कर दिया हमने 3 टेबल स्कॉन इस मसाले को पतना है और इसके पतने के बाद तक इवन हमें 7-8 मिनिट में करना है पतने के बाद इसको ठंडा करना और फेस को हम पाइन पेस बताएंगे तो देखिए सारे मसाले हमने इसमें एड़ कर दिया अब इसको मिला देते हैं अच्छे से कि नमक क्या करेगा इस टमाटर को जल्दी से गला दीगा तो जैसे ही गल दाएंगे इसको ठंडा करेंगे तो देखिए साथ से आठ मिनिट में यह अच्छे से पटें टमैटो सौफ हो गए है हरीमेच टमैटो सब इसमें सौफ हो गया है इसको हमें थंटा करना इसको फिर हमें पीस निकाल लेते हैं जार के अंदर थंटा करके फिर इसका पेस्ट को देंगे अब थोड़ा सा पानी एड़ कर देंगे इससे पेस्ट बढाने में असानी हो इसारा मसाला ओयल हम निकाल देते हैं इसी कडाई में हम इसका अगे का प्रोसेस करेंगे तो यह देकि सारे मसाले ओयल हमें निकाल दिए है थोड़ा सा पानी एड़ करेंगे और इसे तो फ्रेंड्स हमारा यह मैचिक मसाला रेडिंग हो गया फाइन पेस्ट फिल्कुल सॉफ्ट कलर आप देख सकते हैं यह कड़ाई हमने गरम की है तू टेबल स्पून ऑईल ले लिया एड कर दिया बड़ी लाइची बेले शुकी लालमेच दाल चीमी लॉंग काली मेच एक स् और जीरा जीरा एड कर देंगे यह मसाला मैजिक मसाला अब आप कलर देख सकते हमें इसमें जो पानी थोड़ा साइड करके मसाले को एड कर दिया क्योंकि कुछ भी वेस्ट नहीं करना हमें अब इस लो फ्लेंग में तब तक पके जब तक ऑईल सेपरेट नहीं हो गया तो छोले जो हमें वोइल करके रहिए वो इसमें इसमें अब और पकाएंगे चार से पांच मिनट में अईट कर देंगे इसमें क्रीम और दू़ हमने यहां पे हाफकर करेम एड किया हाफकब भी हमने दूड किया है कि यह देखिं कृमी क्रीमी तयार होगा यह बाकी जो बच्चे वे छो लेते वह भी हम एड़ कर देते हैं अब इसको पकना है फ्रेंड्स पांच मिनिट के लिए ठीक पांच मिनिट इसे लो फ्लिम पे पकना है अब देख सकते हैं बाबल बहुत अच्छे से आगे हैं हरी मिट स्वेट की अड़ कर देंगे तसुरी मेथी हातों से डगड कर आड़ कर देंगे और एड़ कर देंगे गरम मसाला 1 teaspoon तो ये पांच मिनिट में बिल्कुल रेड़ी हो जाएगा फ्रेंड्स क्रीमी क्रीमी मलाई छोले एड़ कर देंगे शुगर 1 teaspoon और एड़ कर देंगे बटर 20 to 30 ग्राम तो फ्रेंड्स तयार हो गया हमारा ये डिलेशियस मलाई छोले पानी आ गया फ्रेंड्स तो छोले तो हमारे रेड़ी हैं और कुल्चे का डो भी हमारा रेस्ट कर चुका है तो आप बनाएंगे हम तोनों तरह के कुल्चे छोले यम्यमी छोले हमारे रेड़ी हो गये हैं बिल चोले और गरम कुल्चे विलीकर आमेशिंग लगते ही फ्रेंड्स होगे थोड़े से कुरियंडर और यह करें देया को उपर हूमने गरम और जानीशन के लिए उपर और यह देखे में बिल्कुल एड़ी है Vice करने के लिए जल्दी से बना लेंगे हम कुल्चे हमारे छोले बिल्कुल पर्फेक्टली लेडी हो गए बेल्कुल प्लेट करनें के लिए हैना यमी अरे बाबा थोड़े से कमेंट भी कर दिया करो कभी कभी यमी लगे तो जो लें हमारा फूला फूला विल्कुल हमने इस्स extraordinary बना सकते हैं विल्कुल फूले फूले कुल्चे हम दोना का बनाएंगे थोड़ा सांधिक लेते हैं उसको और इसको कट करके तो हम चुटी लोहियां बना लेकिए सताफिंग बनायों में कुल्चा बनाएंगें स्टाफिंग वाला वम्रत्री साय्भी और हाज से प्लेंग बनाएंगे तो यह देखिए, इस पर रोलिंग पिन पर और इस तरह से बेल लेते हैं थोड़ा सा लंबा बेले क्योंकि जब इसको हातों में उठाएंगे थोड़ा सा स्रिंग होता है पर लगा लेंगे कुरियंडर और काले तिल हम यहां पर नहीं लगा रहें क्योंकि हम बिदाउट गालिक बुना तो काले तिल और सफेद तिल हमने दोनों लगा दिया है इस पर अब इसको ले लेंगे हम हाथ के उपर और बैक साइड में लगाएंगे पानी तब बिल्कुल कर दाम है इस पर अपने कुल्चा अरपा से पानी छड़क तिया तक दिया है आप देखेंगे एक से दो मिनिट में यह फूल जाते हैं लेकिए एक से दो मिनिट हो गए हैं और यह एक साइड पक गया है अच्छे से चिपका है अब इसको टर्ण करके हम यह देखिए कितने सॉप्ट हो जाता है बहुत अच्छे से और पटर की ना तो इसका अनदी नहीं चलिए दूसरा बना देते हैं क्विक्ली तो यह दो के अंदर भड दिया हमने स्टफिंग बन करें थेना इसको क्विक्ली और इसको भी रॉलिंगपिन में बटर You sayב कषश्यू से बेलेंगे इस तरह से अब आंगे जब बना सकते हैं लंबा सब्लाइक सेसमे सेट्स और वाइट सेसमे सेट्स तोड़ा सब्ली हाथ पर लेंगे लगा निंगे पानी तब घरम है तब लगा देते हैं चिपक जाएगा आप इसमें थोड़ा सब्सक्राइड करेंगे यह इस्ते में बना देगा इससे कि फूल घाएगे और रोकर नहीं हों यह सॉफ्ट रहेंगे अब इसको ढग देते हैं दो मिनिट के लिए देखे फ्लेम है हाई तावा है गरम और स्टीम बनेगा पानी डालने से यह देखे फूल गया तो अमरत्सरी कुल्चा हमारा रैडी हो रहा है फ्रेंड्स आप इसमें पुरेंडर तो देखे लगा सकते हैं लेकिन हम नहीं लगाते हैं प्लक्ता है आच्छा है तो साबुत धन्या काली में चीके भी आपच कर सकते यह तैयार हो गया है अच्छे से हमारा अमरत्सरी कुल्चा अच्छे माला बटर लगा लेंगे तो अच्छे से तो देखिए फ्रेंड्स यह तो अम्रत्सरी कुल्चा और हमारा बटा कुल्चा दोनों रेडी है छोले तो आप देखा आपने कि कितने यमी रेडी हो चुके हैं और कुल्चा भी हमारा रेडी है चलिए कर देते हैं प्लेट अम्रत्सरी कुल्चा बटा कुल्चा और मलाई छोले साथ में देंगे बीट रूट और कैरट सैलेट तो रेडी हो गया है फ्रेंड्स चलिए प्लेट करते हैं छोले प्लेट करते हैं यह देखिए यमी मलाई छोले रेडी है फ्रेंड्स कितना यमी है डिलेश्यस कुलेंडर थोड़ा से बटर, थोड़ा से ग्रिंग छिली, थोड़ा केरड, थोड़ा बीट रूट और कुल्चे, बटर कुल्चा और अमर्दसरी कुल्चा, थोड़ा से सालड, थोड़ी हरी मेच, लीजे रेडी हो गया प्रेंड्स हमारा यूमी डिलेश्यस फूट यह आखों को बहु पहुचाते हैं और दिल को खुश करते हैं पेट को भी खुश करते हैं तो क्यों ना बनाए आज हम यह अम्रद्शरी कुल्चे बटर कुल्चे और मलाई छोले साथ में कैरट और बीट रूट का टेस्ट और हरी मिर्च का तीखा बाइट अरे फ्रेंड्स बनाईए ना जल्दी से आप भी कहां उलज गए कैसी लगी आपको आज की हमारी रेसिपी जरूर बताईए हमारी रेसिपी आपके लिए फाइदे मन है या नहीं जरूर बताईएगा और जो रेसिपी आप पसंद करते हैं बनाते हैं तो उसकी पिक जरूर शेयर कीजिएगा हमारे कमेंट सेक्शन में और आपको हमारे यार Magic Kitchen of Krishna को मिला है, Magic Kitchen आप करता है, दिल से शुक्रियादा करता है, यूँ ही बने रहे हमारे साथ, जुडे रहे और बनाते रहें, अमेजिंग रसेपी, आप बनाए हमारी रसेपी, हम फिर लाएंगे आपके लिए धेरों अमेजिंग रसेपी, और जो फ्रेंट्स चुपके हमारा वीडियो देखते हैं, लेकिन लाइक नहीं करते हैं, कमेंट्स नहीं करते हैं, वो उन से गुजारिश है, कि प्लीज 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 सब्सक्राइब माइ चैनल, और बने रहें, हमारे दिल के पास रहें, और बनाते रहें, अमेजिंग रसेपी, फिर मिलेंगे एक नहीं रसेपी किसा, तil देन, बावा, I love you.